जी वच्वरी हमारा टॉपिक है इस एक ऐसा टॉपिक है जो फिर में भी आता है फस्टे में भी है और और ऑबिस्टी यह कभी-कभी एक विच्टन जो है आप इसको देखेंगे यह इसकी कितनी डाइवरस्टी है तो कंडिशनल संटेंस असल में होता क्या है पहली बात तो य जो हम रही क्लाइव बनती है नहीं सबस्क ज्याइब नहीं रहे कंडिशनल संटेंस असल में हमाना से बनता है किया हम से अम्तनी कृति एगकी एक जांपल है तो there are four major types of conditional sentences, each has two parts namely conditional clause and result clause. लेखने हैं जिसको के जो आपकी conditional sentences होते हैं, उसकी कितने parts होते हैं, दो part होते हैं, कौन-कौन से दो part होते हैं, एक होता है, कौन सी conditional clause और दूसरी कौन से होती है, result clause. यहां जो condition clause होती है, उसको dependent clause भी कह सकते हैं, वो if से start होती हैं और Ph firm होती है, और जो result clause होती है, वो independent होती है। एक टिपेनट होगी, और एक, एक एंटिवन जब आता हूं कि यह संटेंट के अंदर दो खोगी हो इस से स्टार्ट होती है, ठीक है? तो conditional clause may be present, past, future tense. Each tense explains different shades of meanings. So, result clause purely depends upon the tense of conditional clause. With present it takes will, with past it takes good, and with past it takes good. Example number one. Example number one or conditional sentence type one. इसको CST1 लिख रहा है, आप इसको CST1 भी लिख सकते हैं, लिखें इसको CST1, C, S, और T, और 1. CST1 को क्या मतलब बनेगा? Conditionence type number one. लिखें सन्नाज लिखें, अच्छा एक और होती है, Conditionence type two. तो ये क्या लिखेंगे, आप C, S, और T, और क्या होगा होगे? तो conditional sentence type number two. फिर लिखें, Conditionence type number three. CST3 होगा, और फिर आप लिखें, CST4. तो चार conditional sentence होगे, जिसको आपने पढ़ना है. एक्जांपल देख लिएते हैं, पहली एक्जांपल लिखें आप. इसका नाम ना, फिर्स कंडिशन के नाम है, Possible Condition. इसका नाम Possible Condition इसलिए लखा हुआ है, कि ये जब भी Condition पूरी होगी result almost ऐसा ही हैगा. जैसे, if he comes in time, he will get food. इसमें मैंने कौन सा टैंस यूज किया है, वेल यूज किया है, और वर्ब की बेस फर्म लगा दिया है. इसको हम कहते हैं, CST 1. ठीक हो गए लिए, आगे देखें, आप लिखा हुआ है. अगली जो क्लॉस का नाम है, Improbable Condition. Improbable Condition का मतलब होता है, जो के रियालिटी में आम तौर पर exist नहीं करती. If we came in time का मतलब यह है, कि वो टाइम पर नहीं बहुंच सकता, because of some reasons. यह इसका hidden meanings है. यह second condition, जो ना, Improbable Condition, इसको Subjunctive भी कहते हैं, इसको Subjunctive कहते हैं, Subjunctive को Spelling आपको आते हैं, C, U, B, J, U, N, और C, T, I, V, Subjunctive. Subjunctive का मतलब बता है, unreal past. यह एक ऐसा sentence है, एक ऐसी condition है, जैसे मैं कहते हैं, if I were you, अगर मैं तुमारी जगा पर होता है, जारी बादर मैं आपको जगा पर नहीं हो सकता है, और मैं कहूं कहूं कि जी, if I were millionaire, तो right now तो मैं millionaire नहीं हूं, इसलिए हम इसको second condition कहते हैं, नाम कहाई इसका improbable condition, जो के आँ तॉर पर possible नहीं हो सकते हैं, तो if I came in time के मतलब है, अगर वो किसी तरह time से पहुंच भी जाएगा, तो he would get food, तो यहां देख है, बेस बम दो गाई है, ठीक है लिए, second condition clear हुई, इसमें आपने जो focus क्या करना है, if clause के साथ आपने कहा लगाए है, past, और आगे result clause के लगाए है, would get लगाए है, लेकिन sentence number CST3 में, CST3 का मतलब है impossible condition, इसका नाम did not happen भी होता, impossible condition did not happen, यह ऐसी है, जैसे if you had come in time, अगर वो वकत पर आया होता, इसका मतलब है कि वो वकत पर आया ही नहीं, वो वकत पर आया ही नहीं, यह action हुआ ही नहीं है, लेकिन हम इसका ख्याल, मतलब कैए तो तितना, अगर यार ऐसा हो जाता तो ऐसा होता, मतलब यह कि बॉल अगर सीधी आरी होती तो विक्टों को लग जाती और अगर तुमने मेनत की होती तुमने मुझे इसलाम किया होता तो मैं तुमने जवाब जवाब जबी देता ऐसे condition को हम if he had come past perfect में लिखते हैं और रिजल्ट क्लाउस को किसमें रिखते हैं वुट लगाते हैं हैं लगाते हैं और गॉट लगाते हैं तो he would have got food he would have got food तो if he had come in time he would have got food तो यह आपका कौन सी condition होगी CST 3 हो जाएगा यह आपकी CST 3 होगा CST 3 का मतलब क्या होगा condition sentence type number 3 ठीक है अब लिखें condition sentence type number 4 इसमें बड़ा क्या होता है इसको zero condition कहते हैं इसको zero condition कहते हैं और zero condition राद ही है कि दोनों ही clauses present में जाती है if he is present है और gets कौन सा है यह भी present है इसको zero condition है if he is honest in his dealing तो he gets his share अगर वो अपने dealing में honest है तो इसको जूरूर अपना share मिलेगा ठीक होगे मारे बच्चों concept clear होगे अपनों को अब मुझे जल्दी जल्दी से इसकी एक मुझे बता दें इसका तेस्ट दें रजा कि आपको यह समझ आईए कि नहीं आप से लिखें if he works hard लिखें अंदरा sentence if he works hard तो बताएं आगे क्या आएगा he will get success तो यह कौन सी condition हो गई cst1 तो इफ के साथ आपने कौन सी condition लगाई थी present simple और दूसरी क्लास में क्या लगाए आपने विल get success हो गया तो इफ ही works hard he will get success तो यह अपनी condition कौन सी एटी cst1 है cst1 और एक और example बता दें जल्दी से आपने if लगाना है उसके साथ present test लगाना है कौमा लगाकर आगे आपने बहुत भी जनब आगे अपने वेल के साथ बहुत की first form लगानी है जली दी बोने कोई यह तो हो गया इफ और example नहीं इफ ही works के लाव होना है शाबश सोचें if he listens to me if he listens to me अगर मेरी बात को गौर सुनेगा तो क्या होगा he will understand my point ठीक है if he comes in time he will get seat he will get seat होगा तो if you obey your parents your parents will be happy with you किती example ठीक है बनाएं जी second condition बताएं क्या होगा वह वाला पहले संस क्या था पहले संस में इफ ही इसका second condition क्या बनाएगा if he worked hard हो जाएगा और आगे क्या होगा इसका मतलब यह है कि if he worked hard का मतलब यह कि भाजन को असानी से महिनत करने वाला नहीं है आं यह कोई सुर्थाल थो वाजए नहीं है एक्जामपल और एक्जामपल देने इस्टागी अगर मैं दुनिया का सदर होता दुनिया के सदर ही को नहीं लेकर मैं कहने में क्या रजाए तो मैं क्या कूँगा इफ आए वर दप्रेज़न दिस गूर्ट अगली क्लाज में क्या सकूल अगर वह स्कूल गया होता तो ही वुट है वार थाई उट वर्ट वट वट तो एपी हैड वर्ग्डार मेनत की होती तो पास होता इप हैड कॉल मैं नेम अगर इसने मिजे पकारा होता तो आइव डिश्पॉंड इसको बुलाया ना मैंने रिस्पॉंड किया ठीक है तो इसके जीरो कंडिशन क्या होगी जिसकी में जिल्ट कंडिशन की होगा यह जब बहुत है जाए जैसे इफ कोई हीट वाटर वाटर क्या करता है एवापरेट करेंट नेंकर अर्णाट जब जब है तो हम कौन सी करनेशन करते हैं जिरो करनेशन करते हैं लोरी बात फिर हो गई है लोरी इतना आज के लिए इतना लेसन काफी